हेलो वाइज मेरे नाम है साजी सैफी और मेरे चैनल वाइब क्लिक में मैं आप सभी का तहीं दिल सहूँ अलगम करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो में यहां हम बात करने वाले हैं Realme के अपडेट के बारे में रियल्मी का फॉन है तो आप definitely हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिए क्योंकि यहां रियल्मी से related जितनी भी news होती है जितनी भी information होती है वो सारी की सारी आपको इस चैनल पर वीडियो के माद़िया हम से बता दी जाती है सबसे पहले तो चलिए खर दोस्तों आप वीड updates on यहां इस तरह से एक message यहां एक sentence अप्रोड किया है इस tweet में उन्होंने बताया है realme के जितने भी फॉन्स हैं उनके updates के बारे में कर लेते हैं सबसे पहले realme 2 pro की तो यहां दोस्तो realme 2 pro के अंदर आपको 15 मई के आसपास जो है आपको update देखने को मिल जाएगा android pi plus color os का और साथी साथ दोस्तों यहां आपको realme 2 pro के अंदर hall 3 का support भी देखने को मिलेगा चलिए खर मैं वीडियो में आगे आपको बता महूं कि यह hall 3 क्या है उससे पहले हम देख लेते हैं कि realme के बागी device के अंदर हमें यह update कब देखने को मिलेगा अब जैसा कि दोस्तों आप यहां गौर सा देखें यह realme 1 और realme U1 के अंदर आपको यह update 5 जून को देखने को मिलेगा यानि कि 5 जून को आपको यह update आपके phone के नहीं है सभी users के लिए बड़ मैं आपको correct date बताता हूँ कि correct date अप तक यह आपके phone के अंदर updates जो android Pi का plus color OS 6 का है यह आपको देखने को मिलेगा तो दोस्तों इससे पहले मैं यहां आपको दिखा दूं कि जैसा कि आप गहर से देखें यहां पर जो tweet है इसमें साफसाफ तो यहां beta version को समझने के लिए मैं आपको एक example देता हूँ कि जैसे for example के लिए कुछ companies होती है जैसे mostly जो भी company software बनाती है तो वो क्या करती है कि एक form fill कराती है यानि कि वो अपने कुछ beta version जो अपने software का beta version होता है वो कुछ users को select करती है और उन users को वो update सबसे पहले provide करती है त आसन भासा में इसको आपको समझाता हूँ जैसा कि दोस्तों आपको पता है यहां जैसे कि for example के लिए आप WhatsApp ले लीजिए या हाइक ले लीजिए या कोई भी other software ले ले लीजिए तो यह companies क्या करती है कि यह आपको beta tester बनने का मौका देती है इसी तरह realme क्या करती है कि एक form fill क आती है और form fill कराने के बाद जितने भी users उस form को fill करती है तो fill करने के बाद होता क्या है कि जो realme की company है वो जैसे कि suppose करी है 1000 या 10,000 या 20,000 लोगों ने form fill किया तो अभी company क्या करेगी उसमें से 500 या 1000 users को select करेगी और select करने के बाद होगा क्या कि जितने भी updates सबसे पहले release किये वो केबल उन 500 या 1000 लोगों को ही सबसे पहले provide किये जाएंगे जिने company select करेगी अब होगा क्या कि जब update सबसे पहले उन 500 या 1000 लोगों के पास पहुंशेगा तो वो company को feedback देंगे कि जो भी issue होगा software के अंदर वो 500 या 1000 users वो directly company को review दे देंगे यानि बता देंगे feedback देंगे कि इसके अंदर ये कमी है अब ये कहोगा क्या कि इससे company को help मिलती है यानि कि जितने भी issues होते है updates के अंदर वो उन्हें solve करने के लिए यानि उनका company को feedback मिल जाता है customer का अब mostly होता क्या है उसके बाद कुछ ये जो testing होती है ये कुछ समय तक चलती है और उसके बाद होता क्या ह है कि पंद्रे से जैसा कि आप यहां गोर से देखेंगे 15 से 20 डेज अब दोस्तों इसका मतलब यह है कि जितने भी यहां आपको ये update की date mention की गए जैसे कि realme 2 pro है जब यहां इसकी testing यानि की beta version tested जो भी होंगे जब वो company को feedback यानि की जो भी देंगे और जो भी issues इस software के अंदर होंगे update के अंदर वो जब resolve कर दी जाएंगे तो इसमें होगा क्या कि आपको जैसे कि यहां realme 2 pro के अंदर आपको 15 मई को यह update देखने को मिलेगा बड जितने भी other users हैं जो की normal users हैं उनको जो है 15 सा 20 दिन के बाद यह update देखने को मिलेगा यानि कि आगर हम यहां realme 2 pro के update की बात करें तो यहां आपको यह लगबग 30 मई के आसपास आपको देखने को मिलेगा realme 2 pro के अंदर यह update अगर यह realme U1 और realme 1 की बात की जाए तो यहां आपको 5 जून का यहां mention किया गा है तो दोस्तों यह beta version वालों के लिए है अगर आपको यह update की अगर मैं बात करूं तो यह simply आपको लगबग 20 से 25 जून के आसपास देखने को मिलेगा आपके फॉन के अंदर इसी तरह दोस्तों अगर realme 2 और realme C1 की बात की जाए तो यहां आपको यह update 30 जून से लेके 10 जुलाई के आसपास आपको देखने को मिलेगा आपके realme 2 और realme C1 के अंदर यानिके android pi औ मैंने आपको clearly बताया कि beta version क्या होता है और यह जितने भी update यह mention किये गये हैं यह आपके phone के अंदर आपको कब मिलेंगे अब बात कर लेते हैं यहां hall 3 support की तो दोस्तों यहां जैसा कि आप बहुर से देखें realme 2 pro के अंदर android pi का update तो आपको देखने को मिलेगा ही साथ ही आपको extra hall 3 का support भी देखने को मिलेगा दोस्तों यह hall 3 support का मतलब यह है कि अगर आपके phone के अंदर hall 3 का support होता है तो दोस्तों आप जो google का camera होता है आप उसे directly अपने phone के अंदर install कर सकते हैं और उसे enjoy कर सकते हैं तो दोस्तों फिलाल यह realme 2 pro के अंदर ही हमें देखने को एंसा कुछ भी mention नहीं किया गया है तो चलिए खर दोस्तों मैं next video में आपको और अच्छे से बताऊंगा कि hall 3 का जो यह support है यह किस तरह से work करता है realme के device के अंदर तो दोस्तों फिलाल इस video में सिर्फ इतना ही था मुझे उम्मीद है कि आपको यह video पसंद आया होगा अगर आपको यह video पसंद आया है तो प्लीज आप इस video को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कूल लब हो ले तो चलिए फिलाल इस video को finish करते हैं मिलते हैं ऐसी एक और मज़़तार video के साथ